सो हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं हूं सूजल, आपका दोस्त एंड होस्ट, एंड आप देख रहे हैं seekhlo, जहां सीखना कभी बोरिंग नहीं होता। तो आज हम लोग पढ़ेंगे एक ज़बरदस्त कहानी जिसका नाम है the thief's story, written by Ruskin Bond. अब क्योंकि इस चैप्टर के टाइटल में थीफ है तो इसका मतलब ये नहीं कि ये कहानी सिर्फ चोरों की है, बल्कि ये कहानी हम सबकी है। क्या मतलब bhaiya ने सबको इनडायरेक्टली चोर बोल दिया? अरे मेरे प्यारे बच्चों, मेरा मतलब है कि इस कहानी में हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा जो हम लोग आगे पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले इमेजिन करो एक चोर को जो कि चोरी करके भाग रहा है एंड फिर अचानक से उसका सारा दुनिया ऐसे गोलमाल हो जाता है, मतलब कि वो चोरी ही करना छोड़ देता है एंड एकदम अच्छा सा डिसेंट सा आदमी बन जाता है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि अरे bhaiya इतना भयंकर ट्विस्ट कैसे, तो वही हम लोग पढ़ेंगे इस चैप्टर में। लेकिन उससे पहले seekhlo को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना बाकी class 10 के चैप्टर्स की Animated वीडियोस को देखने के लिए। तो चलो फिर शुरू करते हैं the thiefs story का एक्सप्लोरेशन। तो देखो ये जो चैप्टर है इसमें बेसिकली दो मेन कैरेक्टर्स है। पहला है अनिल का, जो कि एक साधारण 25 साल का आदमी है एंड ये बिल्कुल अकेला है, हाँ एकदम तुम्हारी तरह। एंड दूसरा कैरेक्टर है एक 15 साल के चोर का, जिसने 15 साल की उम्र में चोरी में एकदम महारत हासिल कर रखा है।
बस डॉन बनना मुझे पूरे पश्चिम उत्तर प्रदेश का।
एंड उसका कुछ ऐसे नाम नहीं था क्योंकि वो हमेशा अपना नाम चेंज करते रहता था ताकि लोग या पुलिस उसे पकड़ ना पाए एंड उसकी आइडेंटिटी छुपी रहे। तो एक दिन की बात है, अनिल रेसलिंग मैच देख रहा था एंड मैं आपको बता दूं कि अनिल दिखने में एक रेसलर के जैसा ही था, मीन्स वो लंबा था, उसका ठीक ठाक लीन बॉडी भी थी। तभी जो हमारा पंद्रह साल का चोर है वो अनिल को देखता है एंड उसको अनिल को देख के ऐसा लगता है कि हाँ ये एकदम मीन्स ठीक ठाक डिसेंट सा बंदा है, इसका मैं आसानी से मतलब काट सकता हूँ, अरे मीन्स इसको बेवकूफ़ बना सकता हूँ, इसको लूट सकता हूँ, ज़्यादा क्यों सोच रहे हो। एनीवेज आगे बढ़ते हैं, लेकिन इसके लिए मुझे सबसे पहले इस आदमी से दोस्ती करना पड़ेगा। तो वो अनिल के पास जाता है, उसे कहता है कि आप तो एक रेसलर के जैसे दिखते हो, मतलब भाई अब कुछ तो चाहिए ना बात स्टार्ट करने के लिए। तो वो ये बोल देता है कि आप तो एक रेसलर के जैसे दिखते हो, तो क्या आप रेसलिंग करते हो। फिर अनिल उसके तरफ देखता है एंड कहता है कि हाँ तुम भी एक रेसलर के जैसे ही दिखते हो। एंड वो इस चीज़ को सुन के थोड़ा अचंभित हो जाता है क्योंकि वो बेचारा एक दुबला पतला सा आदमी था, आदमी क्या यार एक छोटा सा पंद्रह साल का बच्चा था, लेकिन फिर भी बेचारे को चोरी करना था तो वो उसकी बकवास को चुपचाप सुन लेता है एंड बोलता है कि हाँ मैं ऐसे कभी-कभी कर लेता हूँ। फिर अनिल पूछता है कि तुम्हारा नाम क्या है। अब यहाँ वो अपना नाम हरी सिंह बताता है। फिर अनिल रेसलिंग के बारे में बकर बकर किए जा रहा था एंड मीनवाइल हरी सिंह को रेसलिंग के बारे में कुछ भी उतना पता नहीं था, इसीलिए वो बस चुपचाप ऐसे सुन रहा था। एंड फिर उसके बाद अनिल वहाँ से उठ के जाने लगता है एंड फिर हरी सिंह भी उसके पीछे पीछे चलता है। फिर अनिल पीछे देखता है एंड उसको बोलता है कि तुम मुझे फॉलो क्यों कर रहे हो। अब भाई उसको क्योंकि चोरी करना था तो वो बोलता है कि मुझे आपके लिए काम करना है। फिर अनिल बोलता है कि मेरे पास पैसे नहीं है तुमको देने के लिए। अब क्योंकि उसे अनिल को लूटना था तो वो तुरंत दिमाग लगाता है एंड कहता है कि क्या तुम मुझे खाना खिला सकते हो। अब अनिल कहता है कि हाँ अगर तुम खा सकते हो तो मैं तुम्हें खाना खिला सकता हूँ। अब होना क्या था, अनिल हरी सिंह को अपने घर लेकर के जाता है जो कि जमुना स्वीट्स के ऊपर था एंड उसको बता देता है कि देखो ये बालकोनी वाला एरिया है, इसमें तुम सो सकते हो।
अब हरी सिंह को खाना बनाने का जॉब मिल गया था, लेकिन उसने झूठ बोला था, उसे कुछ भी खाना बनाने बनाने नहीं आता था। एंड जब उसे ऑर्डर मिलता है रात का खाना बनाने को, तो वो खाना तो बना लेता है, लेकिन उसे खाकर अनिल का रिएक्शन कुछ ऐसा था। मीन्स वो खाना बहुत ज़्यादा बेकार था एंड उसे मजबूरन सारा खाना स्ट्रीट डॉग्स को देना पड़ता है। एंड वो हरी सिंह को ये भी कह देता है कि भैया तुमसे ना हो पाएगा, तुम निकल लो। लेकिन हरी सिंह चुपचाप स्माइल करके वहाँ खड़ा रहता है। फिर थोड़ी देर बाद अनिल आता है, उसके सर को सहलाता है एंड कहता है कि अगर तुम्हें खाना नहीं बनाने आता तो तुम मुझे बता देते, मैं तुम्हें सिखा देता। फिर क्या, वो अगले दिन से उसको खाना बनाना सिखाता है एंड उसे अपना नाम लिखना भी सिखाता है। वो ये भी कहता है कि वो जल्द ही उसे पूरा सेंटेंस लिखना सिखा देगा एंड उसे जोड़ घटाव भी करना सिखाएगा। एंड इस चीज़ को सुन के हरी सिंह, जो कि हमारा चोर है, वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, क्योंकि उसे पता था कि अगर वो एक बार एजुकेटेड मैन बन जाता है तो वो अपने बलबूते पैसे कमा पाएगा, वो जो चाहे उसे अचीव कर पाएगा। फिर क्या, वो डेली सुबह उठकर चाय बनाता था एंड then market चला जाता था कुछ कुछ सामान खरीदने में। एंड इस चीज़ में वो थोड़ा मोड़ा ऐसे दो चार रुपये भी कमा लेता था, मतलब कि बचा लेता था, जो कि अनिल को भी पता था कि वो डेली ऐसे दो चार रुपये उसका रख रहा है, बट उससे उसको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता था एंड वो कुछ रिएक्ट नहीं करता था। अब वो बताता है अनिल के बारे में, तो वो बताता है कि अनिल को अपने काम से रेगुलर पेमेंट नहीं मिलता था, लेकिन जब अनिल कोई आर्टिकल, मैगजीन या बुक पब्लिश करता था तो उसे अच्छे खासे पैसे भी मिल जाते थे। एंड then फिर वो उस पैसे से अपने दोस्त के साथ जाता था, पार्टी करता था एंड सारे पैसे ऐसे उड़ा देता था। तो ऐसे ही एक दिन अनिल अपने घर ऐसे चेक लेकर के आता है, क्योंकि उस दिन उसने पब्लिशर को बुक बेची थी जिससे उसे अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ था। हरी सिंह पिछले एक महीने से अनिल के साथ रहता था। वो डेली अनिल के दो चार रुपये मार लिया करता था, लेकिन अभी तक उसने कोई बड़ा हाथ नहीं मारा था। एंड उसके पास आज एक बहुत अच्छा मौका था कि वो अनिल के सारे पैसों को लेके भाग जाए। अनिल हरी सिंह पे पता नहीं क्यों बट बहुत भरोसा करता था। वो उसे अपना घर का चाबी भी दे रखा था एंड हरी सिंह कभी भी कुछ भी सामान को ऐसे इधर उधर कर सकता था, मतलब कुछ भी चोरी कर सकता था। फिर वो बताता है कि अनिल एक बहुत ही ज़्यादा केयरलेस आदमी था। हरी सिंह कहता है कि एक ग्रीडी आदमी, लालची आदमी को लूटना बहुत ईजी है, लेकिन एक केयरलेस आदमी को लूटने में उतना मज़ा नहीं है, क्योंकि उसे पता ही नहीं चलता कि उसका सामान चोरी हुआ है। अब भाई मेरा अगर कोई सामान चोरी हुआ होगा तो मुझे अगर पता ही नहीं चलेगा वो चोरी हुआ तो मैं रिएक्ट ही नहीं करूँगा ना, तो वही यहाँ पर बताया जा रहा है। फिर वो कहता है कि खैर मुझे क्या, आज मैं चोरी करूँगा एंड फिर साढ़े दस पे लखनऊ एक्सप्रेस में बैठ के यहाँ से नौ दो ग्यारह हो जाऊँगा। वैसे भी ये इतने पैसों को उड़ा ही देगा एंड कौन सा ये मुझे पेमेंट करता है, मतलब कि कौन सा ये मुझे पे करता है, सैलरी देता है। फिर रात हो जाती है, अनिल सो रहा था एंड उसका जो फेस है वो हरी सिंह से भी ज़्यादा क्लियर था। अब एज में अनिल बड़ा था, लेकिन उसका जो फेस है वो हरी सिंह से ज़्यादा क्लियर था। उसके चेहरे में कोई भी ऐसे दाग धब्बे नहीं थे जो कि हरी सिंह के चेहरे में थे। उसके चेहरे में बहुत सारे दाग धब्बे, स्क्रैच, स्कार्स ये सब थे, लेकिन अनिल का चेहरा एकदम क्लियर था। फिर वो अपना हाथ मैट्रेस के नीचे डालता है उन पैसों को ढूंढने के लिए एंड मीनवाइल अनिल का फेस तुरंत उसके तरफ टर्न हो जाता है।
ये देखकर वो थोड़ा घबरा जाता है। फिर वो जल्दी से उन पैसों को निकालता है एंड रोड की तरफ भागने लगता है। वो भागते भागते उन पैसों को गिनकर अपने पैजामे के नारे में बांधकर उसे अंदर डाल रहा था। वो पचास पचास के नोट्स थे एंड टोटल छः सौ रुपये थे। फिर वो सीधा रेलवे स्टेशन के अंदर पहुंच जाता है। वो कुछ भी टिकट विकट नहीं लेता है एंड ना ही उसने कभी अपने ज़िंदगी में लिया भी था, क्योंकि भाई चोर आदमी है, क्या ही वो टिकट लेगा। फिर ट्रेन प्लेटफॉर्म में तो आ चुका था, लेकिन पता नहीं क्यों हरि सिंह अपना कदम को आगे नहीं बढ़ा पा रहा था। फिर ट्रेन चलने लगती है एंड अभी भी हरि सिंह के पास मौका था कि वो दौड़ के जाए एंड ट्रेन पर ऐसे चढ़ जाए, लेकिन पता नहीं उसे क्या हो गया, वो अपने ट्रेन को मिस कर देता है। एंड फिर जब ट्रेन चली जाती है तो वो अपने आप को प्लेटफॉर्म में अकेला पाता है। उसके पास कुछ भी आइडिया नहीं था कि वो कहाँ जाए, अपना रात को कहाँ गुजारे। उसके तो कोई दोस्त भी नहीं थे। यहाँ पर मैं बस एक आदमी को जानता था एंड उसे भी मैं लूट कर आ रहा हूँ। मेरे पास इतने पैसे तो है कि मैं आराम से कोई भी होटल में रुक सकूँ, लेकिन एक अच्छा थोबड़ा भी तो होना चाहिए ना। वो मुझे इतने पैसों के साथ देखकर मुझ पर शक करने लगेंगे। एंड यही सब सोचते सोचते वो बाजार के तरफ जा रहा था एंड वो मन ही मन ये सोच रहा था कि उसके इस चोरी के करियर में, अरे मैं इस चोरी का कोई करियर वरियर नहीं होता, वो ऐसे लिखने को लिख दिया है, आप लोग इसे देखकर ऐसे मोटिवेट मत हो जाना। एनीवेज, वो सोच रहा था कि उसे अपने करियर में बहुत सारे लोगों को लूटा है, तो इसीलिए उसे पता है कि अलग अलग लोग कैसे रिएक्ट करते हैं। जब एक ग्रीडी आदमी को लूटा जाता है, मतलब कि एक लालची आदमी को जब लूटा जाता है, तो उसके अंदर एक डर का एहसास होता है। वो बहुत ज़्यादा डर जाता है कि कहीं उसके साथ फिर से ऐसा ना हो, क्योंकि है तो वो लालची एंड उसके लिए उसका पैसा ही सब कुछ होता है। एंड वहीं जब एक चोर एक अमीर आदमी को लूटता है तो उसके फेस में गुस्सा का एक्सप्रेशन होता है। एंड वहीं जब वो चोर एक गरीब आदमी को लूटता है तो उसके अंदर एक एक्सेप्टेंस का फील होता है, मीन्स अब मीन्स हो गया तो हो गया, मीन्स क्या ही कर सकते वाला फील। एंड फिर वो अनिल के बारे में सोचता है कि उसको कैसा लगेगा। जब अनिल को पता चलेगा कि मैंने उसका सारा पैसा लेकर ऐसे भाग गया तो वो कैसा फील करेगा। तो वो एज्यूम करता है कि अनिल के अंदर सैडनेस वाली फील होगी, बेसिकली पैसों की नहीं बल्कि ट्रस्ट के जाने की, क्योंकि वो हरि सिंह पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करता था। एंड फिर वो भी ये चीज़ सोचता है कि आज तक उस पर कोई भी उतना भरोसा नहीं किया जितना अनिल ने किया है। तो यही सब चीज़ वो सोच रहा था एंड वो फिर मैदान की तरफ चलते हुए जा रहा था। मैदान में पहुंचकर वो एक बेंच पर बैठ जाता है। उस रात बहुत ठंड थी क्योंकि नवंबर स्टार्ट हो चुका था एंड फिर वहाँ पर जल्द ही बारिश भी होने लगती है। उसका शर्ट एंड पैजामा पूरे तरीके से भीग जाता है एंड उसके बॉडी में चिपक जाता है। इवन के जो नोट्स थे उसके पास वो भी गीले हो जाते हैं। फिर वो वहाँ से उठकर जाता है बाज़ार में, क्लॉक टावर के नीचे जाकर के बैठता है एंड उस वक्त एग्जैक्टली बारह बज रहे थे। फिर वो सोचता है कि अगर ये पैसे अनिल के पास होते तो वो क्या करता। मैं सुबह उठता, अनिल मुझे कुछ पैसे देता एंड मुझे कहता कि जाओ ऐसे मीन्स सिनेमा मिनिमम में मूवी वूवी देखकर आ जाओ, लेकिन अब तो सारे पैसे मेरे ही है, मुझे ना तो कुकिंग करना पड़ेगा एंड ना ही मुझे डेली सुबह बाज़ार जाके ऐसे सामान लाना पड़ेगा।
अब मैं इन पैसों से कुछ दिन तक तो एकदम आराम से बिता सकता हूँ, अब मुझे सेंटेंस भी लिखना नहीं पड़ेगा। अब उसको एकदम से ये चीज़ याद आ जाता है। वो सोचता है कि अब मैं कभी एजुकेटेड नहीं हो पाऊंगा, मैं कभी सेंटेंस नहीं लिख पाऊंगा, मैं चोरी करने में इतना खो गया कि मैं इतना इंपॉर्टेंट चीज़ को ही भूल गया। अगर मैं एजुकेटेड हो जाता तो मैं खुद से सेंटेंस लिख पाता, तो ये जो पचास पचास के नोट्स हैं मैं अपने दम पे सौ सौ के नोट्स कमा पाता। वैसे भी चोरी करना और पकड़ा जाना बहुत आसान काम है, लेकिन एक बड़ा आदमी बनना, एक रिस्पेक्टेड आदमी बनना बहुत मुश्किल है। एंड इसीलिए उसे लगता है कि उसे अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना है एंड इसीलिए उसको अनिल के पास वापस से जाना चाहिए। और ठीक वो ऐसा ही करता है। वो अनिल के घर वापस से आता है, उसके रूम में जाता है, उन पैसों को वापस से चुपचाप एकदम मैट्रेस के नीचे रख देता है एंड फिर वो जाकर के सो जाता है। मतलब कि जहाँ से उन पैसों को वो चुराया था वापस से वहाँ पर डाल देता है एंड फिर अपनी जगह पर जाके सो जाता है। अगली सुबह जब वो उठता है तो वो ये देखता है कि अनिल उससे पहले उठ गया है एंड उसने पहले ही चाय बना के रखा है। और तभी अनिल उसकी तरफ मुड़ता है एंड दो उंगली आगे करके बढ़ाता है, मतलब कि एकदम ऐसे ऐसे, मीन्स वो बस ऐसे मेरी तरह उंगली ही नहीं बढ़ाता है, बल्कि उस उंगली के बीच में एक पचास का नोट भी बढ़ाता है। एंड फिर वो ये भी कहता है कि अब से तुमको तुम्हारे काम के लिए रेगुलरली पे किया जाएगा। एंड इस चीज़ को सुन के Hari Singh means kind of पगला जाता है। उसको ऐसा लगता है कि उसके साथ अचानक से ऐसे चमत्कार क्यों हो रहा है। अब जैसे ही वो उस नोट को लेता है तो उसको पता चल जाता है कि अनिल को पता लग चुका है कि उसने पैसों को कल रात चुराने का कोशिश किया है, क्योंकि जो नोट था ना जो हरी सिंह ने अनिल को दिया वो अभी तक गीला था एंड ऑब्वियसली वो बाकी के नोट्स भी गीले होंगे। अनिल को मालूम तो सब होता है लेकिन वो कुछ भी रिएक्ट नहीं करता एंड वो कहता है कि आज हम लोग ऐसे सेंटेंस लिखना सीखेंगे। एंड इस बार हरी सिंह को स्माइल करने के लिए कोई भी एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ते हैं, मतलब कि इतने सालों से वो चोरी के फिराक में था तो वो ऐसे स्माइल करता था, लेकिन इस बार उसका जो स्माइल था वो एकदम नेचुरल था। शायद अब वो एक अच्छा इंसान बन चुका है। तो ये था हमारा आज का चैप्टर ऑल अबाउट। अब दोस्तों आपके लिए एक टास्क है, आप मुझे ये बताओ कि आप अगर अनिल की जगह होते तो क्या करते, पुलिस को इन्फॉर्म करते या फिर कुछ और? कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही class 10 के Animated वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल seekhlo को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए seekhlo के साथ सीखते रहिए और मुस्कुराते रहिए। Thanks for watching.